हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत ही खुश हैं, मस्त हैं और मन लगाकर पढ़ाई कर रहे हैं ना? अगर हाँ तो फटाफट जल्दी से क्लास को ज्वाइन कर लीजिए और कमेंट में लिख दीजिए यस मैम, क्योंकि मैं पूनम प्रजापत कक्षा बारहवीं कार्बनिक रसायन विज्ञान में आप सभी बच्चों का स्वागत करती हूँ। बच्चों आप सब ठीक है ना? अच्छे से पढ़ रहे हैं ना? क्योंकि आपका हाफ ईयरली एग्जाम नजदीक आ रहा है। डरने की बात नहीं है, लेकिन फिर भी कहते हैं ना, डर के आगे जीत है, तो वही बात है कि अगर आप डर रहे हैं अंदर से थोड़ा बहुत भी, तो भी डरने की कोई बात नहीं है, क्योंकि आपके साथ Doubtnut जो है। ओके, तो चलिए जी शुरू करते हैं हम हमारी आज की पाठशाला को। नहीं क्यों? अच्छा आपने अभी तक शेयर नहीं किया है क्लास को, तो करो ना भाई, क्यों नहीं किया? जल्दी जल्दी क्लास को शेयर कर दीजिए फटाफट। जितने भी आपके दोस्त हैं उन सबको बोल दीजिए कि केमिस्ट्री की क्लास चल रही है, जल्दी से ज्वाइन करो, ताकि आज जो हम पढ़ने वाले हैं बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है, राइट? तो फटाफट फटाफट क्लास को ज्वाइन कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा क्लास को शेयर कर दीजिए, ताकि सभी बच्चे क्लास में आ जाएं और हम अपनी पाठशाला को शुरू कर सकें। जल्दी से फटाफट फटाफट आ जाइए बच्चों, जल्दी से क्लास को शेयर कर दीजिए ताकि हम क्या कर सकें, अपनी पाठशाला शुरू कर सकें। फटाफट आ जाइए जल्दी से, देखिए फटाफट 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 आ जाइए भाई। आ गए आप सब? कैसे हैं जल्दी बताओ कमेंट में, कमेंट तो कर दो फटाफट जल्दी सभी बच्चे। ओके चलते हैं जी, हमने पीछे क्या पढ़ा है उसका एक छोटा सा क्विक रिवीजन, उसके बाद आज की क्लास का क्या करते हैं, श्री गणेश करते हैं। चले ओके, हमने पीछे अपना चैप्टर जो थर्ड है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का, ऐल्डिहाइड, कीटोन और कार्बोक्सिलिक एसिड शुरू कर दिया था बेटा, जिसमें हमने ऐल्डिहाइड कीटोन क्या होते हैं उसका बेसिक नॉलेज यानी कि उसका फॉर्मूला क्या होता है, कैसे उसे अपन लिख सकते हैं, उसकी स्ट्रक्चर यानी कार्बोनिल जो कंपाउंड होता है बेसिकली उसकी स्ट्रक्चर कैसी होती है उसके बारे में भी हमने स्टडी कर ली है। साथ ही हमने ये भी देख लिया कि हम कीटोन और ऐल्डिहाइड को कैसे बना सकते हैं, राइट। उसमें सारी रिएक्शंस को हमने पढ़ लिया था। साथ ही हमने उसके बाद क्या पढ़ा, ऐल्डिहाइड कीटोन के भौतिक गुणधर्म जो कितने यूजफुल है, जहाँ विलेयता, गलनांक, क्वथनांक का क्या अर्थ होता है, किस तरह से घटते बढ़ते हैं, उनको भी हमने चेक किया। साथ ही साथ हमने अपनी रासायनिक अभिक्रियाओं को भी शुरू किया और शुरू करके उसका आधा पोर्शन हमने कवर कर लिया था। याद है ना आपने लास्ट वन क्लास में क्या पढ़ा था?
याद है ना, हमने ऐल्डिहाइड कीटोन की रासायनिक विधियों को जब शुरू किया था तो वहाँ पांच अभिक्रियाएं थी। सबसे पहली कौन सी थी? नाभिक स्नेही योगात्मक अभिक्रिया। दूसरी अभिक्रिया थी अपचयन, तीसरी ऑक्सीकरण, चौथी अल्फा हाइड्रोजन की अभिक्रियाएं और पांचवी थी अन्य अभिक्रियाएं, राइट। तो हमने इनका दो पोर्शन जो है, नाभिक स्नेही योगात्मक अभिक्रिया क्या होती है उसको कवर किया, साथ ही हमने अपचयन क्या होता है उसमें अपन ने एज ए, मैं यूं कहूं कि अभिकर्मक के रूप में अपन ने देखा कैनिजारो और सॉरी क्लीमेंशन अपचयन और वॉल्फ किश्नर अपचयन को अपने स्टडी कर लिया था। डन। तो अब चलते हैं हम आगे, रासायनिक अभिक्रियाएं जो अपनी हैं उसके अंदर हम देखेंगे अब अपने अगले जो तीन पड़ाव बाकी रह गए थे उनके ऊपर आज चर्चा करेंगे। चले ओके, तो फटाफट जल्दी से क्लास में जितने भी बच्चे आ चुके हैं प्लीज लाइक कर दें, क्योंकि और साथ ही लाइक करने का रीज़न ये भी है कि अगर आप बच्चों ने लाइक किया है तो ये ज़्यादा शेयर होगा और उतने ही ज़्यादा बच्चे इस चीज़ का लाभ उठा पाएंगे, राइट। तो फटाफट जल्दी से चलते हैं, शुरू करते हैं आज की इस पाठशाला को और अपनी रासायनिक अभिक्रियाओं का सेकंड पार्ट, राइट। आ जाइए जी, शुरू करते हैं। रासायनिक अभिक्रियाओं का सेकंड पार्ट जो है उसे अपन शुरू कर लेते हैं। रासायनिक अभिक्रियाएं क्या होती हैं, रासायनिक अभिक्रियाएं जो है आपकी उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं जी। रासायनिक अभिक्रियाओं में कितने भाग अपने पास रह गए थे बच्चों? अपने पास तीन पार्ट रह चुके थे, जिसमें पहला था क्या राजा? जिसमें पहला था ऑक्सीकरण, राइट, ओके जी, ऑक्सीकरण। दूसरा क्या था बेटे? अपने पास दूसरा पार्ट था अल्फा हाइड्रोजन की अभिक्रियाएं, ओके जी। और थर्ड क्या था? अन्य अभिक्रिया। क्लियर? बिल्कुल जी बिल्कुल, याद है। अब अपन देखते हैं कि ऑक्सीकरण जो है वो कितने प्रकार का होता है। तो अपन ने देखा कि ऑक्सीकरण जो है उसके अंदर बेटा अपने पास तीन रिएक्शन थी, एक, दो और तीन अभिक्रियाएं। इसमें ऑक्सीकरण में पहली कौन सी थी? पहला था आपका टॉलन अभिकर्मक, राइट। दूसरा था फेलिंग विलियन, ओके। और थर्ड क्या था? थर्ड आपका था मेथिल कीटोन की हैलोफॉर्म अभिक्रिया, डन। उसके बाद अल्फा हाइड्रोजन की जो अभिक्रिया है उसके अंदर अपने पास था एल्डोल संघनन, बेटा ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और दूसरा था क्रॉस एल्डोल, एल्डोल संघनन, ठीक है। और अपने पास अन्य अभिक्रियाएं थी, उसमें दो थी कैनिजारो अभिक्रिया और अपनी लास्ट क्या थी, इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया। क्लियर बेटा? अगर बात समझ में आ गई है तो फटाफट जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आप बात क्लियरली आपको समझ में आ जाए। ओके, फटाफट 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 जल्दी से जल्दी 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 चले। ओके जी, ओके। तो रासायनिक अभिक्रियाओं का ये चार्ट क्लियर हो चुका है, आप सभी को बात समझ में आ चुकी है। हो गया जी। तो चलते हैं, सबसे पहले अपन शुरू करते हैं अपनी कौन सी अभिक्रिया। सबसे पहले हम लोग तीसरी अभिक्रिया अपनी जो है उसमें कौन सी अभिक्रिया बेटा, ऑक्सीकरण अभिक्रिया। ऑक्सीकरण अभिक्रिया, राइट। तो अब जो ऑक्सीकरण अभिक्रिया है उसके अंदर आप लोग क्या पढ़ने वाले हैं, तो सबसे पहले ऑक्सीकरण अभिक्रिया की बात करूं तो जनरली बच्चों अपन दो प्रकार के, दोनों प्रकार की ऐल्डिहाइड और ketone में ऑक्सीकरण देखते हैं, राइट। ध्यान से समझना। तो हम लोग अगर बात करें अपने पास ऐल्डिहाइड है और अपने पास क्या है राजा, ketone है, ठीक बात है, बिल्कुल है। अब इनका ऑक्सीकरण करते हैं तो कहा जाता है कि जब आप ऐल्डिहाइड का ऑक्सीकरण करने की बात करते हैं तो ऐल्डिहाइड का ऑक्सीकरण जो है वो मृदु ऑक्सीकारकों के द्वारा हो जाता है, ऑक्सीकारक द्वारा संभव है।
और वो मृदु ऑक्सीकारक कौन से होते हैं? वो मृदु ऑक्सीकारक होते हैं like H N O three, K M N O four, K two C R two O seven. इस प्रकार के ऑक्सीकारक जो हैं वो क्या कर सकते हैं, ऐल्डिहाइड का ऑक्सीकरण करके ऐल्डिहाइड को किसमें कन्वर्ट कर सकते हैं, अम्ल में कन्वर्ट कर सकते हैं। जनरली मैंने आपको बहुत बार ये बात बता दी है कि किसी भी अपन यूं कह दूं कि मॉलिक्यूल है उसका ऑक्सीकरण आपको करना है, लाइक ऐल्डिहाइड है या अल्कोहल है या फिर एल्केन है, तो इनका ऑक्सीकरण करने का मतलब इनमें ऑक्सीजन का जोड़ना है। तो इनको जब ऑक्सीजन से जोड़, इसके अंदर जब ऑक्सीजन को जोड़ा जाता है तो ऑक्सीजन को जोड़कर क्या होता है कि हम उसे अम्ल तक बदल देते हैं, और उसके बाद भी यदि उसे ऑक्सीकृत करना है तो वो कार्बन डाइऑक्साइड और जल में टूट जाता है। तो जनरली अगर अपन बात करें ऑक्सीकरण की, तो किसी भी यौगिक को, किसी भी अणु को अम्ल तक ले आना ही उसका ऑक्सीकरण कहलाता है। तो ऑक्सीकारक चाहिए, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन देने वाला तो चाहिए ना, तो ऑक्सीकरण करने वाला क्या कहलाता है, ऑक्सीकारक। पर मृदु ऑक्सीकारक यानी H N O three, K M N O four यानी कि पोटेशियम परमैंगनेट, पोटेशियम डाइक्रोमेट जैसे जो अभिकर्मक हैं या ऑक्सीकारक हैं, जो मृदु ऑक्सीकारक है, वो आसानी से ऐल्डिहाइड को क्या कर सकते हैं, कार्बोक्सिलिक अम्ल में ऑक्सीकृत कर सकते हैं। साथ ही इसके अंदर जो है वो टॉलन अभिकर्मक और फेलिंग विलियन जो है, फेलिंग विलियन जो है वो क्या कर सकता है, क्या कर सकता है, ऐल्डिहाइड का ऑक्सीकरण कर सकता है। राइट, बात समझ में आ गई। जनरली यदि मैं एक कॉमन रिएक्शन से आपको समझाऊं तो सी एच ओ ऑक्सीकृत इन के एम एन ओ फोर की प्रेजेंस में और क्या बन जाता है, R C double bond O O H. Clear. वहीं पर यदि मैं किसकी बात करूं राजा, ketone की बात करूं, तो ketone जो है वो मृदु ऑक्सीकारकों द्वारा ऑक्सीकृत नहीं होता है, इसलिए इसके लिए हमें क्या चाहिए, प्रबल ऑक्सीकारक चाहिए। क्या चाहिए, प्रबल ऑक्सीकारक चाहिए। इसलिए अपन क्या कर सकते हैं, K M N O four, K two C R two O seven और क्या नहीं कर सकते हैं, एच एन ओ थ्री से हम इन्हें ऑक्सीकृत नहीं कर सकते हैं, क्योंकि इन्हें हमें प्रबल ऑक्सीकारक, उच्च ताप की आवश्यकता होती है। आपको उच्च ताप चाहिए साथ में ही, क्यों चाहिए, क्योंकि इनके बीच में कार्बन कार्बन जो बंध होता है उसका बंध का विदलन हो जाता है, यानी बंध टूट जाता है, राइट। और कार्बोक्सिलिक, और इसके अंदर जब अपन अम्ल की बात करते हैं तो वो भी कार्बोक्सिलिक जो अम्ल होते हैं उनके हमें क्या प्राप्त होते हैं, अम्ल के लवण प्राप्त होते हैं। बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। सबको क्लियर हो गया? ओके, जल्दी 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 बता दीजिए कि आपको बात समझ में आ गई है। जैसे अपन बात करें कि अपने पास में ketone है, अगर आपके पास में ketone है तो इसका ऑक्सीकरण यदि आपको करना है तो अपन देखते हैं कि अपने पास C double bond O O क्या हो जाता है, एच बन जाता है। तो इस प्रकार अपन देखते हैं कि इसके लिए अपने को क्या होता है, एक प्रबलतम ऑक्सीकारक की आवश्यकता होती है। चले, बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। ओके डन। अब कर लेते हैं एक बार इनकी रिएक्शन। ओके कर लें, आ जाइए फिर चलते हैं जी। अब अपन करते हैं सबसे पहले किसकी उपस्थिति में, ऐल्डिहाइड का क्या करना है, अपने को ऑक्सीकरण करना है, और वो भी किसके साथ करना है, टॉलन रिएजेंट के साथ करना है। ठीक है, जरा ध्यान देंगे, टॉलन रिएजेंट, टॉलन अभिकर्मक, क्या करना है राजा, टॉलन अभिकर्मक। तो टॉलन अभिकर्मक की अभिक्रिया का क्या सीन है? टॉलन अभिकर्मक की अभिक्रिया जब अपन करते हैं तो जनरली टॉलन अभिकर्मक जो होता है Ag2O के रूप में प्रदर्शित किया जाता है। लेकिन इसकी यदि मैं आयनिक अभिक्रिया की बात करूं बेटा, किसकी आयनिक, जो एग्जाम में बहुत बार पूछ जाती है आयनिक अभिक्रिया, तो उसमें आप किस तरह से रिएक्शन करवाएंगे, तो बताया गया कि जब किसी भी ऐल्डिहाइड को क्या करते हैं आप टॉलन रिएजेंट, टॉलन रिएजेंट का नाम क्या है, NH3 का होल ट्वाइस दिस, राइट। बात समझ में आ गई। अमोनियम क्या है ये, ammonium silver ion, right, ammonium silver ion है ये, अमोनियम का सिल्वर आयन है। अब इसके ऊपर प्लस चार्ज है। अब अपन देखते हैं कि इसी के साथ में अपन देखते हैं इसकी रिएक्शन जो है वो OH के साथ में यदि मैं करवाऊं तो क्या बन जाता है, तो आपके पास बन जाता है बेटा क्या, R C double O minus plus क्या बन जाता है राजा, R C double O minus plus two A G plus क्या बन जाता है, टू एच टू ओ।
राइट। और साथ ही क्या बन जाता है बेटा, फोर एन एच थ्री, यानी आपका ये मॉलिक्यूल यहाँ से टूटता है, यहाँ से ये भी टूटता है और यहाँ से ये भी टूट जाता है। क्लियर। यहाँ पर O माइनस, एच प्लस और यहाँ पर ए जी और एन एच थ्री। जब ये मॉलिक्यूल्स टूटते हैं तो वहीं पर अपने पास ये रिएक्शन प्राप्त हो जाती है। बात क्लियर हो गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम, ओके डन। फटाफट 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 चलें आइए जी। अब तो ये तो हो गया टॉलन अभिकर्मक की उपस्थिति में आपका क्या, अगर आप इसके साथ में डायरेक्ट रिएक्शन करवाना चाहते हैं तो आप देखते हैं कि C H three C double bond O H plus A G two O is equal to, तो ये ऑक्सीजन यहाँ आया और आपके पास क्या बन गया, C H three C double bond O O H plus two A G. Clear बेटा, बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम, ओके। फटाफट फटाफट जल्दी से जल्दी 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 बेटा फटाफट चलें आगे। ओके जी, ओके डन। अब चलते हैं आगे। अब अपने पास अगली अभिक्रिया है इसी में किसके द्वारा, फेलिंग विलियन द्वारा। जरा सभी बच्चे ध्यान देंगे, फेलिंग विलियन पता है हमेशा आप लैब में भी जाओगे ना तो आपको फेलिंग विलियन ए और फेलिंग विलियन क्या मिलेगा, बी, राइट। फेलिंग विलियन ए जो होता है वो कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन होता है। किसका सॉल्यूशन होता है? कॉपर सल्फेट का नीला रंग का सॉल्यूशन होता है। वहीं पर कॉफ जो ये बी होता है वो क्या होता है, वो होता है आपका sodium potassium tartrate, sodium potassium tartrate, clear. Tartrate का लवण होता है जिसे हम रोशेल लवण भी कहते हैं। क्या कहते हैं? रोसेल लवण भी कहते हैं। कई बार पूछा जाता है फेलिंग विलियन बी। तो अब इन दोनों को यदि 50-50 प्रतिशत अपन मिला लें तो जो सॉल्यूशन बनता है उसे हम क्या कहते हैं, फेलिंग विलियन कहते हैं, जो किस प्रकार का होता है, लाल भूरा रंग का होता है। क्लियर, बात समझ में आ गई होगी तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। जल्दी से जल्दी चलते हैं आगे। ये बात क्लियर हो गई तो बता दीजिए जल्दी से कि यस मैम क्लियर हो चुकी हैं। जल्दी बता दीजिए, फटाफट उतार लीजिए, ये ज़रूरी है, ये उतारना बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। चलूं ओके, अब इसकी रिएक्शन कर देते हैं, किसकी? फेलिंग विलियन की। चलें बेटा आगे, यस फेलिंग विलियन, आओ जी आओ। अब अपन देखते हैं कि सबसे पहले अपने पास क्या है, R C double bond O H plus अपने पास क्या है, two C U plus two plus क्या बेटा अपने पास फाइव ओ एच। ओके, यहाँ पर अपन बात करें तो कॉपर जो है वो क्या होता है, प्लस चार्ज में आ रहा है, जबकि प्लस टू भी होता है, प्लस वन भी होता है। कॉपर की दोनों वैलेंसी एग्जिस्ट करती है, ठीक है। तो अब जब आप इसका प्रोडक्ट बनाएंगे तो वो बनेगा R C double bond O minus plus अपने पास क्या बनेगा, C U two O plus two H two O. Clear. और ये जो बना है इसे भी फेलिंग विलियन ही कहते हैं, और इसका रंग क्या होता है, लाल भूरा अवक्षेप प्राप्त होता है। क्लियर, बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम, जल्दी जल्दी जल्दी, फटाफट फटाफट फटाफट। क्लियर है बेटा? ओके जी ओके, फटाफट बता दीजिए जल्दी से कि बात समझ में आई है या नहीं, जल्दी बता दीजिए। क्लियर है? चलो फिर शुरू करते हैं आगे। अब आता है अगला टॉपिक अपना थर्ड पॉइंट इसका, वो क्या है आपका थर्ड पॉइंट है मेथिल कीटोन का हेलोफॉर्म अभिक्रिया। किसका बेटा? मेथिल कीटोन की हेलोफॉर्म यानी क्लोरोफॉर्म बनानी है, हेलोफॉर्म अभिक्रिया। हेलोफॉर्म का मतलब ही क्या होता है, हेलोफॉर्म मतलब जो कार्बन की श्रृंखला है उसमें हेलोजन तत्वों का जुड़ जाना। क्लियर? तो अब अपन बात करते हैं कि अपने पास जब क्या होता है, NaOH होता है, उसकी रिएक्शन जब आप क्लोरीन के अधिक्य में कराते हैं तो अपने पास बन जाता है NaOCl, sodium hypochloride. Clear, बात समझ में आ गई? अब ये सोडियम हाइपोक्लोराइड है प्लस HCl है, ओके। अब इसकी रिएक्शन यदि आप किसके साथ कराते हैं, इसकी रिएक्शन यदि आप कीटोन के साथ कराते हैं, C H three C double bond O C H three. यदि आप इसकी रिएक्शन किसके साथ करा रहे हैं, हाइपोक्लोरस सोडियम हाइपोक्लोराइड के साथ करा रहे हैं, तो वो सोडियम हाइपोक्लोराइड आपके पास हो जाए N A O C L, right. अब इसकी जब रिएक्शन अपन कराते हैं तो अपने पास क्या प्राप्त होता है, जरा ध्यान से देखेंगे तो अपने पास यहाँ से बंद टूटा और ये यहाँ से टूटा। क्लियर, बात समझ में आ गई। जब अपन इसके साथ में रिएक्शन करा रहे हैं तो अपने पास क्या बन गया, C H three C double bond O O N A.
क्लियर? यस और नो जल्दी बता दो फटाफट फटाफट फटाफट। Yes yes yes, okay done. और साथ में बन जाता है, इसकी यदि अपन अधिक्य में मात्रा लें तो अपने पास बन जाता है C H C L three या फिर C H X three, haloform यानी क्लोरोफॉर्म का क्या हो जाता है, निर्माण हो जाता है। बात समझ में आई? यानी कि इसके साथ में इसकी रिएक्शन करा करके बार बार यदि आप रिएक्शन करवाओगे तो तीन के साथ आप रिएक्शन करवाओगे बेटा, तो इसके आपको तीन मोल, यहाँ पर तीन मोल लेने पड़ेंगे, राइट। तो अपने पास अपन देखते हैं कि अपने पास ये रिएक्शन क्लियर हो जाती है। ओके डन, ओके जी ओके, चलते हैं आगे। अब आता है अपने पास इस प्रकार रिएक्शन क्लियर हो चुकी है, हाइपोक्लोरस अम्ल बन चुका है। इसी प्रकार एक रिएक्शन आप और देख सकते हैं, C H three C H double bond C, ऊपर सी एच थ्री, यहाँ single bond C double bond O C H three. इसकी रिएक्शन यदि वापस वही आप किसके साथ कराते हैं, सोडियम हाइपोक्लोराइड के साथ कराते हैं, तो आप देखते हैं कि अपने पास सिमिलरली H, यहाँ पर सी एच थ्री, यहाँ पर H double bond C, C H three, C double bond O, O N A plus क्या बन जाता है, C H C L three. Clear? बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। ओके बेटा, बात क्लियर है। तो इस प्रकार अपन सारी रिएक्शंस को समझ सकते हैं। वैसे तो इसका मैकेनिज्म अलग से बताया जाता है, लेकिन इस साल आपके सिलेबस में ये है नहीं, तो इसलिए आपको डायरेक्टली समझा रही हूँ। ओके, मैकेनिज्म की जरूरत नहीं है, डायरेक्टली आप इस रिएक्शन को कर सकते हैं। चलें बेटा, ओके डन, आ जाओ जी आ जाओ। अब चलते हैं आगे। अगली जो अभिक्रिया है आपकी वो कौन सी है, चौथी अभिक्रिया जो है वो है बेटा अल्फा हाइड्रोजन के साथ या अल्फा हाइड्रोजन के कारण, के कारण होने वाली वाली अभिक्रिया। ओके, बात समझ में आई? यस और नो जल्दी बता दो। बात समझ में आ रही है? यस, आनी भी चाहिए। अल्फा हाइड्रोजन यदि उपस्थित है तभी अभिक्रिया होगी, नहीं तो नहीं। अल्फा हाइड्रोजन की उपस्थिति मस्ट है। तो बताया गया इस प्रकार की अभिक्रियाएं दो प्रकार की होती हैं, जिन्हें अपन क्या कहते हैं, जिन्हें अपन कहते हैं एल्डोल संघनन और क्रॉस एल्डोल संघनन। अब ये क्या है, आप बार बार क्या बोल रहे हो, ये एल्डोल क्या है? एल्डोल का मतलब होता है जहां पर ऐल्डिहाइड भी हो और जहां एल्कोहल भी हो, और क्रॉस ऐल्डिहाइड का मतलब होता है जहां पर ऐल्डिहाइड कीटोन साथ में मिलकर के क्या कर सकते हैं, कीटो ग्रुप भी रह जाए और एल्कोहल ग्रुप भी रह जाए। बात समझ में आई? यस और नो जल्दी बता दो। तो एल्डोल का मीनिंग समझ में आया? तो अपन इसकी रिएक्शन में अगर आपके पास केवल सामान्य एल्डोल संघनन है तो हमेशा आपको सिमिलर क्या करना है, एल्डोल लेना है, और सिमिलर ही आपको क्या लेना है, कीटोन लेना है। ठीक है, बात समझ में आ गई। और अगर आपके पास में क्रॉस है तो आपको क्या करना है, एक एल्डोल, एक तो लेना है ऐल्डिहाइड और दूसरा क्या लेना है राजा, कीटोन लेना है। इसे अपन क्या कहते हैं, क्रॉस ऐल्डिहाइड। और ये दोनों अभिक्रियाएं जो हैं वो NaOH की उपस्थिति में संपन्न होती है। किसकी उपस्थिति में? NaOH की उपस्थिति में संपन्न होती है। ठीक है, बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। जल्दी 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 कीजिए बड़ी, फटाफट फटाफट फटाफट। चलें आगे, यस और नो बता दो जल्दी। ठीक है, अब आ जाओ जी। सबसे पहले देखते हैं सामान्य एल्डोल संघनन या सरल एल्डोल संघनन। ठीक है, कैसे होता है? कुछ नहीं, H C double bond O H plus H C double bond O H। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर ये माइनस, यहाँ पर ये प्लस, क्लियर। और यहाँ से बात करूं तो यहाँ से ये गया और यहाँ पर ये प्लस और यहाँ पर ये माइनस, जबकि ऐसा होता नहीं है, है ना। जनरली अपन बात करें तो ये प्लस यहाँ पर और ये यहाँ पर, तो क्या बन गया आपके पास? आपके पास बन गया C H two O H C double bond O H. Clear? Yes और नो जल्दी बता दीजिए। क्लियर हो गई? तो यहाँ पर आपको जब एल्डोल संघनन करना है तो आपको एक ऐल्डिहाइड फॉर्मेल्डिहाइड लेना है ठीक है, क्लियर, क्योंकि वहां पर अल्फा हाइड्रोजन था ही नहीं, यहाँ पर अल्फा हाइड्रोजन है तो अल्फा हाइड्रोजन मस्ट है। क्लियर, बात समझ में आई? तो यहाँ पर ये बंध टूटा, यहाँ से ये टूटा, ये प्लस, ये माइनस, ये यहाँ पर माइनस, यहाँ पर प्लस। क्लियर, ओके डन। चलते हैं आगे। क्या बन गया आपके पास? सी एच, क्या C H three C O H C H C H two C double bond O H. ये सब रिएक्शन किसकी उपस्थिति में हो रही है? NaOH की। साथ ही अगर अपन बात करें तो यहाँ पर आप देखते हैं H, तो ये H2 रिमूव हो गया और ये बन जाता है C H three C H double bond C H C double bond O H. पता है आपके एग्जाम में कैसे पूछते हैं? आपके एग्जाम में बीच में ऐसा अभिकर्मक डाल देंगे और उस दौरान एल्डोल संघनन मध्य में होगा, यानी एक लंबी रासायनिक अभिक्रिया यदि आप संपन्न करवा रहे हैं तो वहां बीच में क्या बन जाता है, एल्डोल संघनन की वजह से इस प्रकार की अभिक्रिया संपन्न होती है, बीच में होती है, आगे और लास्ट में नहीं होती है, स्टार्टिंग मध्य में होती है। तब आपको वहां पहचानना है, जैसे ए से बी बन गया, बी से सी बन गया, तो डी ये बन रहा है, तो बताओ ए बी सी क्या हो गए बीच में, तो वो चीज में आपको ये चीज ध्यान में रखनी है। क्लियर, बात समझ में आ गई? तो अब इसकी मैकेनिज्म को अपन देख लेते हैं। ये बात क्लियर हो गई तो फटाफट जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अपन मैकेनिज्म देख लें एक बार, आ जाइए। तो मैकेनिज्म की यदि मैं बात करूं, यानी मैं क्रिया विधि की यदि बात करूं, तो क्रिया विधि क्या कह रही है? क्रिया विधि क्या कह रही है भाई? क्रिया विधि कुछ नहीं कह रही है। क्रिया विधि में ये होता है कि NaOH जो है वो टूट जाता है और क्या बन जाता है, Na प्लस और OH माइनस। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ तक, किसी को भी कोई दिक्कत नहीं, नहीं है। चलो अब अपन क्या करना है, अब अपने पास क्या है भाई, अब अपने पास है H C H two C double bond O H. ठीक बात है। जब अपन इसकी रिएक्शन OH के साथ कराते हैं तो क्या होगा, यहाँ से H निकलेगा, इसके साथ जुड़ेगा और क्या बन जाएगा, अपने पास बन जाएगा C H two negative C double bond O H. ठीक बात है, कोई दिक्कत नहीं। और क्या बन गया, एच टू ओ। यहाँ तक सभी को क्लियर है? कोई दिक्कत है तो बोलो, जल्दी से बोलो फटाफट। क्लियर है? ओके डन। तो अब अपने पास अगला अभिकर्मक जो है वापस अपने पास क्या होगा, aldehyde C H three C double bond O H, right, plus क्या आ गया अपने पास अब C H two C double bond O H, यहाँ नेगेटिव चार्ज है, यहाँ से ये बंद टूटा, हाँ या ना जल्दी बोलो, यहाँ से ये आया माइनस, यहाँ से ये आ गया इधर, क्लियर है? जल्दी बताओ। तो अपने पास क्या बन गया, अब अपने पास बन गया सी एच थ्री, यहाँ क्या आ गया अपने पास, यहाँ पर आ गया अपने पास ओ नेगेटिव, यहाँ पर क्या आ गया अपने पास एच, यहाँ आ गया C H two double bond H. यहाँ तक किसी को दिक्कत तो बोल सकता है, जल्दी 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 फटाफट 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 जल्दी बता दीजिए, क्लियर हो गया हो तो जल्दी बताओ। अब अपने पास जो एच टू ओ था उसकी रिएक्शन वापस करवाओ जी, किसके साथ, C H three C O negative ऊपर H C H two C double bond O H plus H two O. Reaction करते हैं तो क्या होता है, एच प्लस और ओ एच माइनस, ये यहाँ पर जुड़ जाएगा, सॉरी ये यहाँ पर जुड़ जाएगा एच प्लस, तो क्या बन जाएगा C H three C O H, क्या यहाँ H C H two C double bond O H. अगर वहां से एच वापस निकला तो रिमूव हो गया, तो क्या बन गया C H three C H double bond C H C double bond O, क्या बेटा एच। क्लियर, बात समझ में आ गई तो फटाफट बता दीजिए यस मैम, जल्दी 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 से फटाफट फटाफट फटाफट। क्लियर है? ओके जी ओके, सबका यस। अब चलते हैं आगे अपन क्रॉस एल्डोल संघनन पर। क्रॉस एल्डोल संघनन क्या होता है बेटा? क्रॉस एल्डोल संघनन में होता है कि अपने पास एक मॉलिक्यूल में अल्फा हाइड्रोजन होना ही चाहिए, एक कंपाउंड ऐसा हो। तो अपन ने फॉर्मेल्डिहाइड ले लिया, जल्दी बताओ, तो इसमें अल्फा हाइड्रोजन है नहीं, तो रिएक्शन किसके साथ होनी है, ketone के साथ। तो यहाँ पर अपन ने लिख दिया C H two C double bond O C H three. यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होनी भी नहीं चाहिए। चलें तो अब यहाँ से ये बंद टूटा, यहाँ माइनस, यहाँ पर प्लस, यहाँ से बंद टूटा, यहाँ प्लस, यहाँ पर माइनस, ये यहाँ पर अटैक करेगा और ये यहाँ पर क्या बन गया राजा, अपने पास बन गया एच सी, यहाँ पर आ गया ओ एच, ऊपर एच, यहाँ आ गया C H two C double bond O C H three. अगर यहाँ से एच रिमूव होता है तो वही एच टू ओ रिमूव क्या बन गया बेटा, C H two double bond C H C double bond O C H three. Alpha hydrogen जिसके पास होगा वही ऐल्डिहाइड के कार्बोनिल कंपाउंड पर अटैक करेगा, या यूं कह दूं ऐल्डिहाइड कीटोन में से जिसके पास भी अल्फा हाइड्रोजन मेजर है उस पर ही क्या होगा, उसी के कार्बोनिल पर हाइड्रोजन का अटैक होगा। राइट, बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम, जल्दी जल्दी जल्दी, सबका क्लियर है, जल्दी बता दीजिए जल्दी। ओके डन। अब चलते हैं आगे। अब अपने पास लास्ट पांचवी अभिक्रिया है जिसे अपन कहते हैं अन्य अभिक्रियाएं। राइट, यस और नो बच्चा पार्टी? बिल्कुल जी बिल्कुल क्लियर है। तो अपन ने इसके अंदर दो रिएक्शन पढ़नी है बेटा। कौन कौन सी पढ़नी है? इसके अंदर अपने को दो रिएक्शन पढ़नी है, जिसमें पहली रिएक्शन है कैनिजारो अभिक्रिया, यानी अपना इसके अंदर क्या है, अल्फा हाइड्रोजन ना भी हो तो भी अभिक्रिया संभव है। और दूसरी कौन सी है, इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया। यस और नो, जल्दी बताओ फटाफट फटाफट फटाफट। इलेक्ट्रॉन स्नेही, अच्छा यहाँ स्नेही तो लिखा नहीं, स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया। डन, बात समझ में आई तो बताओ जल्दी से यस मैम। अब है कैनिजारो अभिक्रिया, यानी ऐल्डिहाइड जो है उसकी रिएक्शन आपको करानी है, तो सिमिलर ऐल्डिहाइड आपको चाहिए। तो अपने पास अगर नहीं है तो भी अपन करवा सकते हैं ना, C double bond O H plus H C double bond O H reaction with concentrate K O H. हमेशा ध्यान रखो बेटा, कंसंट्रेट के ओ एच की बात करो तो यहाँ से ये टूटा और यहाँ से ये टूटा, ठीक है, यहाँ से ये टूटा, ध्यान रखना, ये माइनस यहाँ पर प्लस, ओके डन। अब यहाँ पर माइनस, यहाँ पर ये माइनस और ये क्या हो गया प्लस, ठीक बात है, बात समझ में आ गई तो जल्दी बता दीजिए। तो यहाँ पर अपन देखें तो कार्बोनिल पर क्या, कार्बोनिल कंपाउंड पर प्लस, यहाँ पे क्या आ गया माइनस। अब हम देखते हैं कि ये यहाँ पर अटैक करता है और ये हाइड्रोजन जो प्लस वाला है वो यहाँ अटैक करता है, कर गया, जल्दी बताओ जल्दी, क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ हो गया H, फिर C, फिर H, फिर H और नीचे क्या आ गया OH, कोई दिक्कत नहीं। फिर साथ में क्या आ गया, एक हाइड्रोजन तो गया C, इधर H, यहाँ पर डबल बॉन्ड O और यहाँ क्या बच गया ओके, राइट। बात समझ में आ गई तो फटाफट बता दीजिए यस मैम, जल्दी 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 बताइए बेटा, बात क्लियर हुई या नहीं सभी बच्चों की, यस और नो, जल्दी बताइए जल्दी बताइए जल्दी बताइए। क्लियर है टॉपिक सभी को? ये जरूरी है। कैनिजारो अभिक्रिया देखो बिना अल्फा हाइड्रोजन के भी अभिक्रिया दे रहा है, बिना हाइड्रोजन की उपस्थिति में अल्कोहल बना रहा है, हाँ या ना, जल्दी बताओ।
क्लियर भाई? ओके, उतार लिया सबने? जल्दी उतारो, जल्दी जल्दी जल्दी। स्क्रीनशॉट मैं आप साइड में हट जाती हूँ, इसलिए आप ले भी सकते हैं। चले आ जाइए, चलते हैं आगे। अब आती है अगली अभिक्रिया, सेकंड जो इसका पार्ट है वो है इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया। इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया का क्या मतलब है? कुछ नहीं, अपने पास जो एरोमेटिक ऐल्डिहाइड है और अपने पास जो एरोमेटिक कीटोन है, एरोमेटिक जो कीटोन है, उन दोनों में क्या होता है, सिमिलरिटीज ये होती हैं कि ये हमेशा कैसे होने चाहिए, ये ग्रुप हमेशा निष्क्रिय या फिर मेटा स्थिति पर किसको, इलेक्ट्रॉन स्नेही को अटैक कराने चाहिए। यानी कि अगर अपन इनकी बात करें तो अपने पास यदि एच एन ओ थ्री है तो अपन सब जानते हैं कि एच एन ओ थ्री की क्या होती है, एन डबल बॉन्ड ओ, इधर ओ एच और ये ओ, तो अपन यहाँ से तोड़ते हैं ये प्लस में और ये क्या है माइनस में, तो ये क्या है आपका, क्या है भाई बोलो जल्दी, ये है आपका इलेक्ट्रॉन स्नेही, राइट। अब इसकी इलेक्ट्रॉन स्नेही का आक्रमण हमेशा कहाँ होना चाहिए, मेटा स्थिति पर होना चाहिए। यदि मेटा निर्देशी है तो ये अभिक्रिया क्या हो जाती है, संपन्न हो जाती है और प्रोडक्ट क्या बन जाते हैं अपने पास, C H O N O two या फिर, ठीक है। तो carboxylic acid का परिचय देने के लिए उन्हें कहते हैं कि carboxylic acid के सामान्य नाम उनकी उत्पत्ति के स्रोत पर आधारित हैं। उदाहरण के लिए फॉर्मिक एसिड, आप सबने फॉर्मिक एसिड बहुत बार नाम सुना है, टेंथ क्लास में कुछ एसिड्स दिए हुए थे जिसमें फॉर्मिक एसिड था और वो किससे प्राप्त होता है, हमें किससे मिलता है, तो अपन कहते हैं फॉर्मिक एसिड जो है वो किन में पाया जाता है, चींटी में पाया जाता है, राइट। सबसे पहले लाल चींटी से इसे प्राप्त किया गया था। फॉर्मिका का अर्थ होता है चींटियां, राइट। फॉर्मिका का अर्थ क्या होता है बेटे, चींटियां। इसी तरह एसिटिक एसिड का नाम हमने किससे, सिरका से लिया गया, लेटिन से प्राप्त किया गया था। एसिटम अर्थ, लेटिन भाषा में इसे एसिटम कहते हैं, जिसका अर्थ होता है सिरका, राइट। और सिरका से इसे प्राप्त किया गया था, इसीलिए इसे, इसका जो गंध होती है तो हम कहते हैं एसिटिक एसिड की गंध कैसी होती है, तो कहते हैं हम सिरका जैसी होती है। क्लियर? जल्दी से जल्दी से जल्दी से क्लास को ज्वाइन कर लीजिए, शेयर कर दो।
ब्यूटायरिक एसिड बासी मक्खन से प्राप्त किया गया था। लेटिन ब्यूटीरम, ब्यूटीरम, ब्यूटीरम का अर्थ होता है मक्खन, राइट। ये क्वेश्चन, ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से कई बार एक नंबर का क्वेश्चन आ जाता है। ट्वेल्थ में भी, इवन ट्वेल्थ के बाद यदि आपको NEET जेई के एग्जाम्स भी देने हैं तो उनके लिए भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज ध्यान से, ध्यान से इधर पढ़ाई करेंगे। सामान्य प्रणाली में पदार्थों की स्थिति ग्रीक अक्षर अल्फा, बीटा, गामा और डेल्टा द्वारा इंगित किया जाता है। यानी कार्बोक्सिलिक एसिड में यदि आप कार्बन श्रृंखला की बात करें तो उन्हें अपन क्या कहते हैं, ग्रीक अक्षरों में अल्फा, बीटा, गामा और डेल्टा। यानी किसी भी फंक्शनल ग्रुप, कोई भी फंक्शनल ग्रुप है, कोई भी फंक्शनल ग्रुप है तो उस फंक्शनल ग्रुप से जुड़ा हुआ जो कार्बन हमेशा अल्फा, उसके बाद में बीटा, गामा और डेल्टा एंड सो ऑन चलता रहता है। ठीक है, बात समझ में आ गई। इसमें पर्टिकुलरली आपको क्या पता होना चाहिए, एसिटिक एसिड जो होता है उसके अंदर अपने पास कई प्रकार के फॉर्मूलेज पता है, लेकिन सबसे पहले अपना जो एसिटिक एसिड में जो एसिड है, एसिड है उसके अंदर किसका निर्माण हुआ, like H C double O H का सबसे पहले निर्माण हुआ और उसे हमने किससे प्राप्त किया था, चींटियों से। उसका नाम क्या था, फॉर्मिक एसिड। फॉर्मिक यानी कि फॉर्मिल शब्द जो है आपका वो फॉर्मिका लेटिन शब्द है जिसका अर्थ होता है क्या, चींटियां, राइट। वैसे ही एसिडिक एसिड है उसमें सिरका, जिसका लेटिन शब्द कौन सा था, एसिटम, जिसका अर्थ ही सिरका होता है, राइट। तो बात समझ में आ गई है तो जल्दी से लिख दीजिए यस मैम, जल्दी जल्दी जल्दी। सभी को समझ में आ गया? फटाफट बताइए, जल्दी से मुझे फटाफट कमेंट में लिखकर बता दीजिए कि आपको बात समझ में आ गई है। ओके, देन इसके बाद इसका थोड़ा सा आगे की ओर देखें तो अपन देखते हैं क्या, अब आपको एसिड समझ में आ गया, उसे कार्बोक्सिलिक अम्ल कहते हैं, सही बात है। इसका सामान्य सूत्र C N H two N plus one O O H होता है। ये आपको याद रखना है, सामान्य सूत्र हमेशा याद होना चाहिए, किसी का भी अल्कोहल, फिनोल, ऐल्डिहाइड, कीटोन, किसी का भी सामान्य सूत्र सबका पता होना चाहिए ताकि आप उससे फॉर्मूले बना सकें। आईयूपीएसी नाम एल्केनोइक एसिड होता है। एल्केनोइक एसिड का मतलब होता है एल्केन, एल्केन का अर्थ होता है कार्बन की श्रृंखला, नोइक का अर्थ होता है सी डबल ओ एच का क्या, अनुलग्न। करेक्ट राजा, बात समझ आई या नहीं, जल्दी से बता दीजिए। क्लियर? तो शब्दों के अर्थ भी पता चल गए। इसका साधारण नाम फॉर्म, एसेंट, प्रोपियोन, बटर और वेलर, कैप्रो, अंत में आइक एसिड लगाकर नाम दिया जाता है। Formic, acetic, propionic, butyric, valeric, capro, कैप्रोइक, क्लियर। तो इन्हें अपन क्या कह सकते हैं, इस तरह से इनके नाम के पीछे अनुलग्न लगाकर इनका जो सामान्य नाम से आईयूपीएसी नाम में आप बदल सकते हैं। क्लियर, बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। अंत में सभी कार्बोक्सिलिक अम्ल सोडियम बाइकार्बोनेट से क्रिया करके CO2 gas उत्सर्जित करते हैं। ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछी भी जाती है कि carboxylic acid की क्रिया जब किसके साथ करवाई जाती है, सोडियम बाइकार्बोनेट या सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ कराई जाती है, तो कौन सी गैस बाहर निकलती है। ध्यान करो कौन सी गैस, CO2 gas, यानी कि आप एसिटिक एसिड का यदि आपको टेस्ट करना है तो आपको बारहवीं क्लास के लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रैक्टिकल भी होंगे। तो एसिटिक एसिड का टेस्ट कैसे करना है, कुछ नहीं, आपको अननोन कोई भी कंपाउंड लैब में दिया जाएगा, आप क्या करना, उसके अंदर क्या करना भाई, आप उसके अंदर सोडियम बाइकार्बोनेट डालना। जैसे ही आप सोडियम बाइकार्बोनेट डालेंगे तो बुदबुदाहट के साथ एक गैस निकलना शुरू हो जाएगी, और वो गैस क्या होगी, CO2। और ये किसका परीक्षण है, ये एसिटिक एसिड का परीक्षण है। क्लियर? अगर बात समझ में आ गई तो जल्दी से लिख दीजिए यस मैम, और अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक करो फटाफट और क्लास को शेयर करो। क्लियर हो गई? NaHCO3 और ये बन गया आपका कंपाउंड। रिएक्शन आप चाहें तो देख सकते हैं, अपने पास है R C double bond O O H plus N A H C O three, right. आपको जब इसकी रिएक्शन करवानी है तो सिंपली अपने को क्या करना है, जरा सभी बच्चे ध्यान देंगे। यहाँ से बंद टूटा, यहाँ पर आया प्लस, यहाँ पर आया माइनस, यहाँ से बंद टूटा और यहाँ पर आया माइनस, यहाँ आया प्लस, प्लस के साथ माइनस और माइनस के साथ प्लस, राइट। क्या बन गया बेटे, R C double bond O O N A plus, यहाँ पर एच, यहाँ पर भी एच, लेकिन दो हाइड्रोजन तो हैं पर CO3 है साथ में, तो क्या होगा, यहाँ पर CO3 में से क्या होगा, एक ऑक्सीजन यहाँ से यहाँ पर दे दिया जाएगा, तो ऑक्सीजन दे दिया तो ये क्या बन गया H2O, और ये क्या बन गया CO2। क्लियर? बात समझ में आ गई तो जल्दी से लिख दीजिए यस मैम। समझ में आई? ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट है राजा, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ये बातें समझ में आनी ही चाहिए, समझना ही है, अपने पास कोई ऑप्शन नहीं है क्योंकि अपने को पढ़ना है और क्लास को टॉप भी करना है, राइट। जल्दी से बता दो आप में से कौन कौन बच्चा ट्वेल्थ में टॉप करना चाहता है, जल्दी जल्दी कमेंट में बताओ फटाफट फटाफट फटाफट। चलें आगे, ओके डन। नाउ अब आते हैं हम कि carboxylic acid जो है उनका नामकरण कैसे किया जाता है, राइट। तो ध्यान से सभी बच्चे देखेंगे, मूल श्रृंखला के रूप में कार्बोक्सिलिक समूह वाली सबसे लंबी श्रृंखला का चयन करें, राइट। यानी कि आपके पास जो भी कार्बन श्रृंखला हो तो मूल श्रृंखला जो लंबी है उसका चयन कर लो। तो जैसे अपने पास क्या है, एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन चार पाँच, लंबी श्रृंखलाएं हैं सब, तो अपन कर ली एक दो तीन। तो यहाँ पर अपेक्षा carboxylic acid जहां भी हो उसको क्रमांक एक देना है। क्यों देना है? क्योंकि आप जब वरीयता सूची को देखते हैं, जब आप ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ते हैं तो मैंने स्टार्टिंग में ही आपको एक बेसिक ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का लेक्चर दिया था, आपने उसमें पढ़ा होगा, तो मैंने वहां पर वरीयता सूची बताई थी। तो वरीयता सूची क्या होती है? वरीयता सूची वो होती है जिसके अंदर कितने, जितने भी अपने पास क्रियात्मक समूह हैं, जितने भी अब तक रिसर्च किए गए हैं, वो सभी क्या होते हैं, एक सीरीज में अरेंज होते हैं, जिसमें सबसे ऊपर किसको रखा जाता है, carboxylic acid को, राइट, और सबसे नीचे एल्केन को। ओके, बात समझ में आ गई? तो जल्दी से बता दीजिए यस मैम। चलिए बच्चों अब चलते हैं आगे। तो अपन ने ये देख लिया, सबसे लंबी श्रृंखला का चयन कर लिया। उसके बाद में श्रृंखला को क्रमांकित करो और कार्बन को एक क्रमांक दिया जाता है। कार्बोक्सिलिक समूह के कार्बन को हमेशा क्या दिया जाता है, प्रथम क्रमांक यानी एक नंबर दिया जाता है। प्रतिस्थापकों की स्थिति संख्या द्वारा इंगित किया जाता है। <clears throat> प्रतिस्थापक कौन होते हैं? जो कार्बन श्रृंखला में नहीं आते, पर कार्बन श्रृंखला से जुड़े हुए तो हैं। तो ये कितने नंबर पर है, एक, दो और तीन। तो दो पर क्या है, सी एच थ्री समूह जुड़ा हुआ है, राइट। तो अब आ गई ये बात समझ में। अब आते हैं जब यौगिक एक से अधिक कार्बोक्सिलिक समूह होते हैं तो एल्केन का प्रत्यय ईल बरकरार रखा जाता है और ओइक एसिड के लिए उपसर्ग डी, डाई, ट्राई, टेट्रा का उपयोग किया जाता है। डाई, ट्राई, टेट्रा का उपयोग भी किया जाता है। <clears throat> अब यहाँ तो है नहीं, अगर, अगर हो, ऐसा हो, जैसे फॉर एग्जांपल अपने पास C H three, C H, C H three, C H three, C H two, C double O H, right, ये नहीं होगा, C H three, C H three. अब आपको देखना है एक, दो, तीन और चार, राइट। अब इसके अंदर क्या है, दो प्रतिस्थापित समान है तो अपन क्या लिखेंगे, three three di methyl, di methyl कैसे आया, तीन पर दो मेथिल है ना, तो डाई मेथिल क्या, ब्यूट वन ओइक एसिड। <clears throat> क्लियर बेटा, बात समझ में आ गई सभी को? जल्दी से बता दो यस और नो, जल्दी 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 सभी बच्चे बताएंगे जल्दी से। बात समझ में आ गई तो जल्दी से यस मैम लिखेंगे। ओके डन। ओइक एसिड से पहले अंकों द्वारा इंगित किया जा सकता है, ये हमने अंक इंगित कर दिया कि ओइक एसिड कहाँ पर लगा हुआ है। Of course oic acid first पे ही होगा क्योंकि ये वरीयता सूची में क्या होता है, सबसे पहले स्थान पर आता है। क्लियर, बात समझ में आ गई तो जल्दी से लिख दीजिए यस मैम, जल्दी जल्दी बेटा, जल्दी जल्दी। और इधर ध्यान दो, बातों पे ध्यान मत दो बेटा, समय हाथ से निकल जाएगा, फिर आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे। बीता हुआ समय कभी लौट कर नहीं आता है, राइट। तो जल्दी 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 चलते हैं आगे। अब बहुत सारे देखो यहाँ पर दिए गए हैं बहुत सारे फॉर्मूलाज, जैसे फॉर्मिक एसिड है, एसिटिक एसिड है, प्रोपेनोइक एसिड है, ब्यूटेरिक एसिड है, ऑक्सैलिक अम्ल है, मेलोनिक अम्ल है, सक्सिनिक अम्ल है, ग्यूटेरिक अम्ल है, एडिपिक अम्ल है। बेटा ये ऐसे एसिड हैं जिनको आपको याद करना ही है, हमेशा के लिए ही याद रखो। ये बहुत बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, बहुत is a very very important, right. और अभी आपके हाफ ईयरली एग्जाम आ रहे हैं, ट्वेल्थ वालों के पूरा सिलेबस आना है, तो इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट कुछ नहीं हो सकता है। तो कोशिश करो कि ज्यादा से ज्यादा आप लोग क्या कर सकते हैं, इसको अच्छे से क्या कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। क्लियर? आ जाइए जी, आ जाइए। तो अब अपने पास यहाँ पर सक्सिनिक एसिड, इन सब के अपने पास क्या है, इन सब के अपने पास आईयूपीएसी नाम तो है ही, जैसे ऑक्सैलिक एसिड है तो ऑक्सैलिक एसिड को आप क्या लिख रहे हैं, C double O H, C double O H, right. तो अपने पास क्या है, वन टू, तो ethane one two dioic acid. Propane malonic acid में बहुत इजी है इस फॉर्मूले को याद रखना। देखो C double O H, C double O H, right, succinic acid, oxalic acid, इसके अंदर बीच में सी एच टू लग गया, मेलोनिक एसिड, दो सी एच टू लग गए सक्सिनिक एसिड, तीन सी एच थ्री लग गए ग्यूटेरिक एसिड, और चार लगते ही एडिपिक एसिड, राइट। यानी कि याद रख सकते हैं ऑक्सैलिक एसिड है जिसमें कोई सी एच टू नहीं है, दो कार्बोक्सिलिक एसिड जुड़े हुए हैं, ठीक है। अब अगर दो कार्बोक्सिलिक एसिड के बीच में एक सी एच टू आया तो उसे अपन क्या करेंगे, मेलोनिक एसिड। दो सी एच टू जुड़े सक्सिनिक एसिड, तीन ग्लूटारिक, चार क्या आएगा, एडिपिक एसिड। क्लियर? ये आपको बहुत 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 हेल्प करेंगे, आप सभी बच्चे इनको याद करेंगे ही। वैसे तो याद करने का मैंने ट्रिक बता दिया है, तरीका भी बता दिया है, पर कोशिश करो कि दो तीन दफा लिख करके इसको याद कर सको। ओके, बात समझ में आ गई तो जल्दी से लिख दीजिए यस मैम। ओके, अब आज तो आराम आराम से पढ़ा रही हूँ ना मैं, धीरे धीरे आप लोगों को समझा समझा के, है ना। मैंने देखा पिछली बार कमेंट में आप लिख रहे थे मैम आप इतना जल्दी नहीं, थोड़ा धीरे पढ़ाओ, थोड़ा धीरे पढ़ाओ। अरे धीरे ही पढ़ा रही हूँ मैं, यू डोंट वरी. ओके, बस थोड़ा सा तुम्हारा स्पीड इसलिए बढ़ाना चाहती हूँ ताकि बोर्ड में जब आप एग्जाम देने जाएं तो आप भी उसी स्पीड में लिख सकें। ओके, आपका ही हित है इसके पीछे भी। चलिए बच्चों, सबको समझ में आ गया? थम्स अप भेज दो जल्दी से जल्दी, फटाफट भेजो थम्स अप। सबको समझ में आ गया तो जल्दी जल्दी भेजो थम्स अप, फटाफट सभी बच्चे भेजेंगे भेजेंगे जल्दी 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 जल्दी। Okay, thank you so much, thank you. चलते हैं आगे। अब अगला टॉपिक है बेटा कार्बोक्सिलिक समूह जो है उसकी संरचना कैसी होती है। कार्बोक्सिलिक एसिड जो होती है वो कार्बोक्सिलेट आयन में भी एग्जिस्ट करता है। आप सामने स्क्रीन पर देख सकते हैं, आपको दिखाई दे रहा है कार्बोक्सिलिक अम्ल, जिसका क्या होता है, आयन सेपरेशन हो जाता है, यानी कि इसके अंदर अनुनाद पाया जा रहा है। क्या पाया जा रहा है बेटा? रेजोनेंस, अनुनाद। इसकी वजह से ये क्या होता है, कार्बोक्सिलिक अम्ल से ज्यादा कार्बोक्सिलेट आयन स्टेबल होता है बिकॉज ऑफ रेजोनेंस। किसकी वजह से? अनुनाद के कारण। जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी, बात समझ आई या नहीं, जल्दी बता दीजिए फटाफट फटाफट फटाफट। सभी बच्चों को जल्दी से जल्दी समझ में आई हाँ या ना? अगर समझ में आ गई है तो जल्दी से बता दीजिए यस मैम। ओके चले आइए जी आइए, अब चलते हैं अपने पॉइंट पर। अब पढ़ने वाले हैं अपन कार्बोक्सिलिक अम्ल को बनाने के लिए कौन कौन सी विधियां आवश्यक है, यानी निर्माण की विधियां। तो निर्माण की विधियां कौन कौन सी है? तो कार्बोक्सिलिक एसिड जो है वो टोटल छह विधियों से मिलकर बना है। किससे? छह विधियों से, जिसमें पहला क्या है राजा, जिसमें पहला क्या है बेटे, जिसके अंदर पहली अभिक्रिया है क्या? पहली अभिक्रिया है आपके पास प्राथमिक एल्कोहल, प्राथमिक एल्कोहल और किससे? ऐल्डिहाइड से, राइट। सेकंड अभिक्रिया कौन सी है? दूसरी अभिक्रिया है आपकी एल्किल बेंजीन से। जल्दी से बताओ, चार्ट बनाकर पढ़ाना इजी है लगता है या नहीं? जल्दी बताओ कमेंट में फटाफट फटाफट मेरे साथ बना दो, बना दे चलो चार्ट एल्किल बेंजीन से। थर्ड अभिक्रिया कौन सी है? थर्ड अभिक्रिया है नाइट्राइल और एमाइड से। नाइट्राइल, अच्छा नाइट्राइल क्या होता है बच्चों? नाइट्राइल और एमाइड से।
से भी लिख सकते हैं, द्वारा भी लिख सकते हैं। नाइट्राइल किसको बोलते हैं? साइनाइड को बोलते हैं, राइट। एमाइड किसको बोलते हैं? R C double bond O N H two, यानी कि कार्बन नाइट्रोजन के बीच में क्या आ जाता है? कार्बोनिल ग्रुप आ जाता है, राइट। अब थर्ड रिएक्शन कौन सी है? जल्दी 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 बनाओ बनाओ फटाफट। ग्रिन्यार, चौथी अभिक्रिया, हाँ, ग्रिन्यार अभिकर्मक द्वारा, ग्रिन्यार अभिकर्मक द्वारा। क्लियर? बात समझ में आ गई? जल्दी से जल्दी से बता दीजिए। अब आती है पांचवी अभिक्रिया एसिल हैलाइड द्वारा, और पांचवी छठी अभिक्रिया है एस्टर द्वारा। क्लियर? बात समझ में आ गई? एसिल हैलाइड जानते हो ना? Acyl group C double bond O C L, ये हैलाइड हो गया, एक्स लिख दो यहाँ, एसिल हैलाइड द्वारा। एस्टर आप सब जानते हैं, R C double bond O O R, right? Yes और नो? जल्दी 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 बता दीजिए। अगर बात समझ में आ गई तो फटाफट सभी बच्चे लिखेंगे यस मैम, जल्दी से जल्दी से जल्दी से। ओके, चार्ट क्लियर सभी का? Okay done, thank you thank you thank you thank you so much इतना प्यार देने के लिए, वेरी गुड। तो फटाफट जल्दी से आ जाइए, अपन शुरू करते हैं विरचन की विधियों में सबसे पहला रिएक्शन जो क्या है, प्राथमिक अल्कोहल और ऐल्डिहाइड द्वारा। यानी सबसे पहले अपन लिखेंगे किसके द्वारा बेटा? अपन लिखेंगे सबसे पहले प्राथमिक अल्कोहल, प्राथमिक अल्कोहल द्वारा। अब प्राथमिक अल्कोहल द्वारा का क्या मतलब है? द्वारा, राइट। आपको क्या बनाना है? सभी बच्चे बोर्ड पर ध्यान देंगे। प्राथमिक अल्कोहल की यदि मैं बात करूं तो प्राथमिक अल्कोहल है, यानी कि सपोज ये आर ओ एच है ना। अब इनका ऑक्सीकरण करते हैं तो अपन सब जानते हैं क्या बनता है बेटा, या तो बनता है ऐल्डिहाइड या बनता है ketone. और उसके बाद अपन फिर से इनका ऑक्सीकरण करें तो क्या बन जाता है राजा, फिर बन जाता है carboxylic acid. यस और नो, जल्दी बताओ जल्दी बताओ जल्दी बताओ, बात समझ में आई है या नहीं, जल्दी से बता दीजिए फटाफट फटाफट फटाफट। क्लियर है? बिल्कुल होनी भी चाहिए, बात क्लियर होनी भी चाहिए, राइट। तो ये कह रहे हैं प्राथमिक अल्कोहल, तो प्राथमिक अल्कोहल क्या होता है राजा? प्राथमिक अल्कोहल होता है बेटा C H three C H two O H, right. अब इसका ऑक्सीकरण करना है तो आप सबको पता है ऑक्सीकरण के लिए प्रबल ऑक्सीकारक चाहिए, राइट। वो किसी भी माध्यम में हो सकते हैं, अम्लीय या क्षारीय। कई बार आप सोचते होंगे कि मैडम यहाँ आगे क्षारीय अम्लीय लिखा है, इसका मतलब क्या? बेटा कुछ नहीं है, अगर कोई ऑक्सीकारक है और अम्लीय माध्यम में है तो वो क्या दे रहा है, H प्लस आयन भी दे रहा है, और क्षारीय माध्यम में है तो मतलब वो OH आयन दे रहा है विलयन के अंदर। क्लियर? तो अम्लीय क्षारीय माध्यम में ज्यादा टेंशन नहीं लेना कि अम्लीय माध्यम लिख दिया तो क्या कुछ नहीं। ऑक्सीकारक जो है वो जब किसी विलायक में विलय हो रहा है तो माध्यम यदि अम्लीय है तो उसके अंदर H प्लस आयन मिलेंगे और क्षारीय है तो OH आयन मिलेंगे। ओके, क्लियर, थैंक यू। चलते हैं आगे। तो यहाँ पर लिख दिया है चाहे अम्लीय हो चाहे क्षारीय हो, क्षारीय के एम एन ओ फोर या फिर के ओ एच के साथ, राइट। तो अब यदि आप ये रिएक्शन कर रहे हैं तो आपके पास बनना चाहिए क्या, बनना चाहिए आपके पास क्या, आपके पास बनना चाहिए C double bond O H, हाँ या ना, जल्दी बताओ। तो कैसे बनेगा? ये ऑक्सीकरण हो गया, यहाँ से इसको ले लिया, दो हाइड्रोजन लिए और क्या निकल गया, एच टू ओ, राइट। अब इसकी रिएक्शन वापस किसके साथ करा दो, यहाँ पर अपन वापस के एम एन ओ फोर के साथ करा दो, ऑक्सीकारक ही तो है ये, वापस ऑक्सीजन देगा और क्या बन जाएगा आपके पास, क्या बन जाता है C double O H, right. Yes और नो, जल्दी जल्दी बता दीजिए। एक तरीका और है वो और बताती हूँ, ये बात क्लियर हो गई, आ जाइए अब चलते हैं आगे। अब यदि आपके पास कोई क्षार है C H three C C H two O H, तो पता है क्या करना है, अगर आपके पास में के ओ एच है और के एम एन ओ फोर है क्षारीय माध्यम में, तो ये क्या करेगा, यहाँ से बंद टूटेगा और यहाँ से ऐसा भी हो सकता है के ओ एच में यहाँ से बंद टूटा प्लस ये माइनस और यहाँ से टूटा ये माइनस और ये प्लस, राइट। ये पोटेशियम यहाँ और ये इसके साथ जुड़ क्या रिमूव हो गया, C H three C H two और क्या बन गया ओ के। यस और नो, जल्दी जल्दी बताओ, फटाफट बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी। अब ये भी हो सकता है, अगर आप ऐसा ना करें तो इसकी रिएक्शन डायरेक्ट भी हो सकती है। कैसे, यहाँ पर देखो आपके पास यहाँ पर H है, यहाँ पर भी H है और इधर O और H, राइट। अब आपने क्या किया, के ओ एच ले लिया, राइट, और आपने साथ में क्या किया बेटा, यहाँ पर आपने ले लिया K M N O four, right. Oxygen बहुत सारे ले लिए, तो इन्होंने क्या किया, यहाँ से क्या किया, हाइड्रोजन निकाला और यहाँ से भी हाइड्रोजन निकाल करके क्या कर दिया, दो बंद को तोड़ दिया और यहाँ पर जोड़ करके ऑक्सीजन, डबल बॉन्डेड ऑक्सीजन लगा दिया। दो बंद टूटे ना, दोनों बंद के साथ में क्या जोड़ दिया, ऑक्सीजन, और यहाँ पर ये H निकल कर के साथ OH के साथ, और यहाँ आ गया पोटेशियम। तो क्या बन गया यहाँ पर, C H three C double bond O O K plus इसी की रिएक्शन जब आपने जो H2O निकाला है तो वो H2O क्या करेगा बेटे, वो H2O वापस यहाँ पर रिएक्शन करेगा और वापस क्या बन जाएगा, H plus OH minus. तो यहाँ आ गया H, यहाँ आ गया OH, right, C H three C double bond O O H. Clear है? जल्दी से बता दीजिए अगर क्लियर है तो यस मैम लिख दीजिए, प्लीज प्लीज प्लीज। इतना खोल कर आपको कहीं भी नहीं पढ़ाया जाता है सिवाय Doubtnut के। जल्दी से आ जाइए फटाफट फटाफट, ये समझने की कोशिश करोगे तभी बात समझ में आई। आपको सोच रहे होंगे मैडम ये दो बंद कैसे, यहाँ से हाइड्रोजन एक गया, दूसरा हाइड्रोजन भी गया, राइट, दूसरा हाइड्रोजन जाए, दो हाइड्रोजन जाते ही क्या हो गया, H2O बन गया। ऑक्सीजन बहुत सारे हैं ना, प्रबल ऑक्सीकारक है तो बहुत सारे ऑक्सीजन, तो आप यहाँ दो ले लो, तो यहाँ पे क्या बन गया, H2O रिमूव हो गया। जो H2O यहाँ दिखा रहे हैं वो यहाँ भी दिखा सकते हैं आप। क्लियर, बात समझ में आ गई? तो यहाँ पर दो बंद, तो दो बंद ऑक्सीजन ही बना सकता है, उसने बना लिए। क्लियर, अब ठीक है, आपको लग रहा होगा ना कि कैसे, तो मैंने बता दिया है, आप कोई डाउट नहीं, थैंक यू। चलते हैं आगे। ये तो हुआ आपका क्या, किसके द्वारा बेटा, एल्कोहल द्वारा। अब आता है आपका क्या, ऐल्डिहाइड द्वारा, है ना। अब ऐल्डिहाइड द्वारा अपन बात करें तो अपने पास क्या होगा, तो यहाँ पर आप बात करेंगे ऐल्डिहाइड द्वारा। ऐल्डिहाइड द्वारा क्या बेटे, ऐल्डिहाइड द्वारा सी एच थ्री, यहाँ तो बहुत इजी है, एच, राइट, यहाँ पर वही के एम एन ओ फोर या क्षारीय या अम्लीय माध्यम में K two C R two O seven भी ले सकते हैं। ओके, अब ये ऑक्सीजन यहाँ से यहाँ आया और क्या बन गया, C H three C double O H, right, हाँ या ना, जल्दी जल्दी बता दीजिए। वहीं पर यदि कीटोन की बात करूं तो C H three C double bond O C H three, तो यहाँ क्या होगा, K M K M N O four, right. तो यहाँ से ये बंद टूटेगा और यहाँ पर सी एच एच और एच, जिसमें एक एच वापस जाएगा और किसको लेकर जाएगा, ऑक्सीजन को लेकर जाएगा। ऑक्सीजन भी जाएगा यहाँ पर, एच भी जाएगा यहाँ पर, ठीक है, बात समझ में आ रही है, यस और नो। तो क्या बन गया यहाँ पर, क्या बन गया, C H three C O C double bond O O H plus क्या आ जाएगा साथ में, H C double bond O O H, yes और नो, क्योंकि आपके पास सी एच टू है ना, तो यहाँ पर क्या आया, एक हाइड्रोजन यहाँ पर आ गई, एक हाइड्रोजन यहाँ, दो हाइड्रोजन है आपके पास। अब दो बंद टूट गया, जो दो बंद है वो ऑक्सीजन बना लेगा। यहाँ पर भी आपके पास हाइड्रोजन को और एक ऑक्सीजन और दे दो तो ये क्या बन गया, क्यों कर रही हूं मैं ऐसा, क्या है ऐसा? क्योंकि मेरे पास प्रबल ऑक्सीकारक है, जितना चाहे ऑक्सीजन हम ले सकते हैं ताकि हम क्या बना सके, हम क्या बना सके, carboxylic acid बना सके। क्लियर? बात समझ में आ गई तो फटाफट फटाफट लिख दीजिए यस मैम। आप इसको अच्छे से समझ सकते हैं, ऐसा नहीं है। अगर आपके पास ये है ना तो ये आ गया एच, एच बेटा डबल बॉन्ड ओ, ठीक है। फिर से इसका ऑक्सीकरण करो तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर ऑक्सीजन आया H C double bond O O H. Clear? आप कोई डाउट? नो, हो भी नहीं सकता है। चलिए जी आइए चलते हैं आगे अगली अभिक्रिया की ओर। सेकंड, अब दूसरी अभिक्रिया क्या है राजा? अब दूसरी अभिक्रिया क्या है बेटे? अब दूसरी अभिक्रिया है आपका एल्किल बेंजीन से, एल्किल बेंजीन से। एल्किल बेंजीन मतलब टोलुइन ही समझ लो। यस और नो, जल्दी बताओ, हाँ या ना? सही है। आप इसको ऐसे खोल के भी लिख सकते हैं, सी एच एच और एच, राइट? हाँ या ना, जल्दी बताओ। अब अपने को इसका क्या करना पड़ेगा? अब अपने को इसको क्या करना पड़ेगा? अब अपने को इसको ऑक्सीकृत करना पड़ेगा। किसे? के एम एन ओ फोर, वही प्रबल ऑक्सीकारक की उपस्थिति में ऑक्सीजन चाहिए आपको, राइट? तो अपन क्या करेंगे, इसमें ऑक्सीजन दो ले लेंगे, यहाँ से दोनों हाइड्रोजन गए और वहां पर ऑक्सीजन लग गया, हाँ या ना? तीन ऑक्सीजन ले लो। पूछो तीन क्यों मैम? क्योंकि अपने को यहाँ कितने चाहिए? तीन चाहिए, यानी कि तीन ऑक्सीजन है ना। मैं अभी डिवाइड करती हूँ, देखो देखो एक, ठीक है, और एक यहाँ, दो गए। अब ये दो हाइड्रोजन जो है आपके पास, दो हाइड्रोजन जो है आपके पास, वो इसके साथ जुड़ जाए। क्लियर? यस और नो? तो प्रोडक्ट क्या बना, जल्दी बताओ प्रोडक्ट क्या बना? प्रोडक्ट बना आपका, हाँ या ना, बेंजोइक अम्ल। समझ में आ गई सभी बच्चों को? जल्दी से उतार लीजिए फटाफट फटाफट फटाफट, ताकि सभी को बात क्लियर हो जाए। अब इसकी अगर मैकेनिज्म को आपको देखना है तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर आप देखते हैं कि अपने पास क्या है, ठीक है, और अपने पास क्या है, KOH, और क्या है अपने पास, KMnO4, राइट। तो ये क्या कर रहा है, K प्लस OH माइनस, और ये क्या दे रहा है आपको, ऑक्सीजन। जितने चाहे ऑक्सीजन ले लो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। इन्होंने क्या किया, ये हाइड्रोजन को रिमूव किया, हाँ या ना, और ऑक्सीजन को जोड़ा। कितनी ऑक्सीजन चाहिए, दो ऑक्सीजन चाहिए, राइट। तो यहाँ पर अपन देखते हैं कि अपने पास क्या आया बेटा, कार्बन तो पहले से था, डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, फिर सिंगल बॉन्ड ओके, राइट। ये पोटेशियम भी इसके साथ ही जाएगा, हाँ या ना, जल्दी बताओ। अब अपने पास OH और क्या बचा हुआ है, एक दो तीन और एक चार, चार हाइड्रोजन, तो क्या बन गया, टू एच टू। क्लियर, हाँ या ना, जल्दी बताओ। चार हाइड्रोजन से टू एच टू ही तो बनेगा, हाँ या ना। ऑक्सीजन तो आपके पास अनलिमिटेड है, जितने चाहे लो। क्लियर। अब आ जाइए, अब इसका पुनः ऑक्सीकरण करना है। पुनः ऑक्सीकरण करना है तो क्या करेंगे, वही एच टू ओ काम में लेंगे और क्या होगा, H plus O H minus, plus के साथ माइनस, माइनस के साथ यहां से निकला, प्लस के साथ माइनस, माइनस के साथ प्लस, प्रोडक्ट क्या बन गया, सी बेंजीन, क्या आ गया, double bond O O H. Yes और नो, जल्दी बता दीजिए, जल्दी बता दीजिए, फटाफट बता दीजिए आपको बात समझ में आई है या नहीं। जल्दी से, जल्दी से, जल्दी से। डन, ओके, थम्स अप भेज दो जल्दी सभी बच्चे, फटाफट फटाफट फटाफट। अगले चलते हैं, अगली अभिक्रिया है थर्ड आपकी नाइट्राइल और एमाइड से, है ना। थर्ड रिएक्शन क्या है बेटा, थर्ड रिएक्शन है आपकी क्या, नाइट्राइल और एमाइड से, सही है। अब नाइट्राइल और एमाइड का क्या मतलब है, नाइट्राइल और एमाइड का मतलब है कि आपके पास अभिक्रिया है आरसीएन के साथ, राइट। जल्दी बता दो, आरसीएन के साथ अगर आप उसका क्या कर देते हैं, H2O के साथ रिएक्शन करते हैं, और इस H2O का क्या होगा, आंशिक जल अपघटन। क्या होगा बेटा, आंशिक जल अपघटन। अब जल्दी बताओ, आप में से किस किस को पता है आंशिक जल अपघटन के बारे में, क्या मैंने बताया है क्या, जल्दी बताओ, बताया है क्या? H2O का आंशिक अपघटन क्या होता है, H अलग और ऑक्सीजन अलग। तो यहाँ पर ट्रिपल बॉन्डेड है, यहाँ से हाइड्रोजन तो किसके पास, नाइट्रोजन के पास, और ऑक्सीजन इसके पास। क्या बन गया, R C double bond O और एन एच टू। फर्दर इसका क्या करना पड़ेगा, एच टू ओ के साथ रिएक्शन करो और क्या बन जाएगा, यहाँ से टूटा प्लस और माइनस, क्या बन गया? R C double bond O O H. Clear? हाँ या ना? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, सभी बच्चे जल्दी जल्दी बताएंगे। बात समझ में आई है या नहीं? जल्दी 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 चलें, हाँ या ना? जल्दी बताओ। देखो आप यदि इसकी मैकेनिज्म को देखना चाहते हैं तो आप आराम से C H three C triple bond N react with किसके साथ बेटा? एच टू ओ के साथ। इसका विषमांश विखंडन होता है एच और ओ में, राइट। अब देखो बेटा, यहां से बंध टूटा, जैसे ही बंध टूटा तो यहाँ क्या बन गया? डबल बॉन्ड, और यहाँ आ गया सिंगल। अब इसके पास दो बंध खाली है, दोनों हाइड्रोजन चले जाएंगे, ये ऑक्सीजन इसके साथ जुड़ जाएगा, क्या बन गया? R C H three C double bond O N H two, amide बन गया। और इसी एमाइड का यदि वापस जल अपघटन कर दिया जाए तो क्या बन जाता है? वही यहाँ पर समान विखंडन होगा या पूर्ण अपघटन होगा, और क्या बन जाएगा? C H three C double bond O O H plus ammonia N H three का निर्माण हो जाता है। क्लियर? बात समझ में आ गई तो जल्दी से लिख दीजिए यस मैम, फटाफट फटाफट फटाफट। अब मैकेनिज्म क्लियर है। एग्जाम में डायरेक्ट रिएक्शन ही पूछ जाती है, इसीलिए थ्योरी की बजाय रिएक्शन कैसे होती है उस पर ध्यान दो। ओके चलें, आइए जी आइए। अब आती है चौथी रिएक्शन। अगले रिएक्शन है बेटा किसके साथ? ग्रिन्यार अभिकर्मक के साथ। ग्रिन्यार अभिकर्मक के साथ। ग्रिन्यार अभिकर्मक क्या होता है? R M G X react with C O two, यानी कि शुष्क बर्फ के साथ जब ग्रिन्यार अभिकर्मक क्रिया करता है तो क्या बन जाता है? R C double bond O O H. Clear? Yes और नो? जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी बताओ। अब आप इसकी रिएक्शन की मैकेनिज्म कैसे करेंगे? सभी बच्चे बोर्ड पर ध्यान देंगे। C H three M G B R. बेटा आप सब जानते हैं कि मैग्नीशियम ब्रोमाइड जो होता है जब भी रिएक्शन करता है तो यही एकमात्र ऐसा अभिकर्मक है जिस पर सी एच थ्री पर माइनस और इस पर क्या आता है? प्लस, राइट। अब अपने पास क्या है राजा? C double bond O C double, हाँ या ना? ये टूटा यहाँ से बंद, यहाँ माइनस और यहाँ प्लस। आप देखो प्लस के साथ माइनस और माइनस के साथ क्या आ रहा है राजा? प्लस, राइट। तो प्रोडक्ट क्या बनेगा? हड्डी जहां से टूटती है वहीं से जुड़ती है। तो आपके पास क्या आ गया बेटे? अपने पास क्या आ गया? यहाँ पर आ गया सी एच थ्री, क्या सी एच थ्री। अब इसके साथ अपने को यू दिखाना है, क्या जुड़ा हुआ है? एम ओ M G B R, right. और इसी के साथ यहाँ पर क्या जुड़ेगा, C double bond O, right. अब इसकी रिएक्शन यदि आपको करनी है तो वहां पर क्या होगा बेटे, यहाँ पर क्या होगा, H plus OH की रिएक्शन करवाओ, यहाँ से बंध टूटेगा, ये माइनस, ये प्लस, ये प्लस के साथ माइनस, माइनस के साथ प्लस, क्या बन गया, C H three C double bond O, क्या आएगा, O H plus M G, एक तरफ बी आर एक तरफ ओ एच। बात समझ में आ गई सभी बच्चों को? तो जल्दी से बता दीजिए यस मैम, जल्दी जल्दी जल्दी, ये बात सबको क्लियर होनी ही चाहिए। कुछ नहीं है, सी एच थ्री है उसको तोड़ा है, राइट। तो सी एच थ्री जैसे ही टूटा है तो सी एच थ्री यहाँ पर अपने पास क्या है, अच्छा यहाँ सोच रहे हैं मैम यहाँ चार बंद कैसे पांच बंद बन गए, ये तो अनस्टेबल कंपाउंड हो गया ये तो। बात तो सही है, बात तो बिल्कुल बिल्कुल सही है, आप लोग जो कह रहे हैं वो बिल्कुल सही है। तो आपको इसको कैसे करना है अभी मैं बात कर लेती हूँ। यहाँ पर देखो आपको बात समझ में आ जाएगी, मैं वापस बता देती हूँ कैसे कैसे आया है। चले तो यहाँ देख लो भाई, ये कार्बन है, ठीक है, ये कार्बन है, इसके साथ डबल बॉन्ड करके ओ जुड़ा हुआ है, ठीक है, यहाँ क्या है, ओ है। अब प्लस के साथ माइनस एम जी बी आर, ठीक है, और यहाँ पर क्या लगा दिया, सी एच थ्री, ठीक बात है, अब तो ठीक है। अब आ जाओ वही एच टू ओ के साथ रिएक्शन, वही टूटा माइनस प्लस और क्या बन गया, सी एच थ्री सी, क्या बेटा, C double bond O O H plus क्या बन गया बेटा, M G B R O H. Okay done. चलें आगे, जल्दी से बता दीजिए यस और नो, फटाफट फटाफट फटाफट, सभी बच्चे जल्दी से बताएंगे। ओके ओके जी ओके, चलें आगे, जल्दी बताइए यस मैम, फटाफट फटाफट फटाफट। <clears throat> अगली अभिक्रिया है पांच नंबर अपने पास क्या है बेटा, पांचवी अभिक्रिया है एसिल हैलाइड से। एसिल हैलाइड का क्या मतलब होता है राजा, एसिल हैलाइड मतलब क्या होता है, अभी मैंने बताया था ना, C H three C double bond O C L react with किसके साथ, यदि एसिल हैलाइड किसके साथ रिएक्ट करता है, आप दो तरीके इसका रिएक्ट करवा सकते हैं। अगर वो किसके साथ, एच टू ओ के साथ रिएक्ट करता है या क्षारीय माध्यम में रिएक्ट करता है, तो क्षारीय माध्यम में जैसे ही रिएक्शन करता है तो क्या बनता है, कार्बोक्सिलेट आयन बनता है, राइट। और इस माध्यम में वो हमेशा क्या बनता है, कार्बोक्सिलिक अम्ल। क्लियर, बात समझ में आई? जल्दी जल्दी बता दो, क्योंकि यहाँ से एच सी एल तो रिमूव हो जाएगा, ये ओ यहाँ चला जाएगा, जबकि यहाँ पर H plus O H minus, तो H के साथ ये और ओ एच के साथ ये।
सही है, हाँ या ना, जल्दी बता दो। तो अब इसकी रिएक्शन पुनः एच टू ओ के साथ करवाओ तो क्या बन जाता है वापस R C double bond O, O H plus क्या हो गया ओ एच नेगेटिव। क्यों? क्योंकि ओ एच नेगेटिव ये दर्शा रहा है कि अभिक्रिया क्षारीय माध्यम में होती है। स्टार्टिंग ही मैंने बता दिया था कि अम्लीय क्षारीय होने का कोई टेंशन नहीं है, अम्लीय होगा तो विलयन में H प्लस आयन देगा और क्षारीय होगा तो ओ एच आयन। तो आ गया विलयन में यदि ओ एच आयन दे रहा है तो ये क्षारीय माध्यम में अभिक्रिया संपन्न हो रही है। बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए। यहाँ आर की जगह आप क्या लिख सकते हैं राजा, सी एच थ्री, यहाँ भी क्या लिख सकते हैं सी एच थ्री। ओके, फटाफट जल्दी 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 बता दीजिए अगर बात समझ में आ गई है तो, जल्दी से जल्दी से जल्दी से, और उतार भी सकते हैं, जल्दी जल्दी जल्दी। चलते हैं आगे। अपनी अगली अभिक्रिया जो है वो है क्या बेटा, एस्टर के द्वारा। छठी और लास्ट रिएक्शन है क्या बेटा, एस्टर के द्वारा। क्लियर? और एस्टर में क्या होता है, C H three C double bond O O C H three, या यूं भी C two H five. Okay done. Reaction किसके साथ कराएंगे बेटा, रिएक्शन किसके साथ करवाएंगे, रिएक्शन करवाएंगे आप किसके साथ, हमेशा एच टू ओ के साथ। कर दिया तो यहाँ क्या बना, H प्लस और ओ एच माइनस, यहाँ से बंद, यहाँ से टूटा, H यहाँ, ओ एच यहाँ। क्लियर? क्या बन गया, सी टू एच फाइव क्या, C double bond O O H plus C H three O H. Clear? Yes और नो जल्दी जल्दी बता दीजिए। आप ऐसा भी कर सकते हैं, C H three C double bond O O C two H five. इस कंडीशन में क्या होगा बेटा, इस कंडीशन में होगा C H three C double bond O O H plus C two H five, क्योंकि यहां से यदि आप बंध तोड़ते हैं तो ये प्लस में और ये माइनस में। डन। जल्दी जल्दी बता दीजिए अगर बात समझ में आ गई है तो, फटाफट फटाफट फटाफट। तो जल्दी से बताइए आज की क्लास आपको कैसी लगी। सारी बातें क्लियर हो गई है, अभिक्रियाएं सारी क्लियर हो गई है, सारे बंद मैंने तोड़कर समझा दिए हैं। तो अच्छे से पढ़ाई करो, खुश रहो, मस्त रहो, लेकिन पढ़ते रहो। और जो भी डाउट है कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर जाना ताकि मैं उनका अगली क्लास में आंसर कर सकूं। Okay, bye bye, take care.